Hello my dear friends welcome to my YouTube channel study by Sukanya Srivastav. तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लाई हूँ फिज़िक्स की वीडियो, जिसमें आज हम करने वाले हैं बीएससी थर्ड सेमेस्टर के लिए फ़िज़िक्स, ठीक है, जिसमें हम सबसे पहले यूनिट फर्स्ट करेंगे जिसका नेम है इलेक्ट्रोस्टैटिक। इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में हम सब कुछ जानेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है क्या है, उसके अंदर क्या चीज़ हमें पढ़नी है, ठीक है। सबसे पहले इलेक्ट्रोस्टैटिक की डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है। The branch of physics in which we study about charge at rest position. Physics की वो ब्रांच जिसमें हम स्टडी करते हैं about charge at rest position, charge के रेस्ट पोजीशन के बारे में स्टडी करते हैं, उसे इलेक्ट्रोस्टैटिक कहते हैं। अब यहाँ पर चार्ज की बात आई है तो जाहिर सी बात है हमें इलेक्ट्रिक चार्ज को पढ़ना होगा, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज देख लेते हैं, सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, उसके बाद हम डेफिनेशन देखेंगे, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक चार्ज का इन्वेंशन कैसे हुआ वो देखते हैं सबसे पहले। You have seen that when we rub two bodies together the both bodies begin to attract light bodies like cotton and feather of birds और स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर। जब क्या करते हैं हम कोई दो बॉडीज़ को लेते हैं और उन्हें आपस में रब करते हैं तो क्या होता है कि जो हैवी बॉडी होती है और जो एक होती है हमारी लाइट बॉडी, तो जो लाइट बॉडी होती है, बॉडीज़ होती है वो अट्रैक्ट हो जाती हैं जो हैवी बॉडीज़ होती है उनकी ओर। यही बात यहाँ पर लिखी, the both bodies begin to attract light bodies like cotton and, uh, like cotton and feather of birds और स्मॉल पीसेस ऑफ पेपर। जो such experience were studied by ancient Unani philosopher Thales about 2500 year back. जो ये एक्सपेरिमेंट था सच एक्सपीरियंस, ठीक है, वो किसने स्टडी किया था? एनिसेंट, बहुत पहले एक यूनानी फिलोसफर थे थैल्स, उन्होंने किया था, 2500 साल पहले किया था ये, ठीक है। उन्होंने क्या किया कि when he rubbed amber with woollen cloth, amber acquires the property of attracting light bodies. उन्होंने क्या किया, जब एम्बर को एक वुलन क्लॉथ के साथ रब किया तो उन्होंने पाया कि एम्बर था उसके अंदर लाइट बॉडीज़ को अट्रैक्ट करने की प्रॉपर्टी थी, ठीक है। फिर when a glass rod is rubbed with silk, जब उन्होंने ग्लास रॉड को सिल्क के साथ रब किया तो उन्होंने it also acquire the same property, तो उन्होंने सेम प्रॉपर्टी एक्वायर की, किसकी? लाइट बॉडीज़ को अट्रैक्ट करने की। तो उन्होंने क्या कहा कि when a body acquire such type of property, जब कोई भी बॉडी इस तरीके की प्रॉपर्टी रखती है तो it is said to be electrified, तो हम उसे क्या कहेंगे? इलेक्ट्रोफाइड कहेंगे। और the body is said to be charge electrically, और उस बॉडी को हम क्या कहेंगे कि वो बॉडी क्या है? इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड है। ओके, In Unani language amber is said to be electronant. जो यूनानी लैंग्वेज में एम्बर को इलेक्ट्रोनेंट कहते हैं। The energy due to which amber acquires, वो एनर्जी जो एम्बर के पास है, किसकी प्रॉपर जो प्रॉपर्टी है उसे हम यहाँ पर देखिए क्या कहते हैं, अट्रैक्टिंग लाइट बॉडीज, यानी कि जो एम्बर क्या करता है वो क्या लाइट बॉडीज़ को अट्रैक्ट करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं। The process of acquiring charge by bodies when they are rubbed with each other in known is known as frictional electrification. वो प्रोसेस जब कोई दो बॉडीज़ को आपस में रब किया जाता है तो उनके बीच में जो चार्ज आता है तो उसे फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिफिकेशन कहते हैं। ओके, अब हम देखते हैं डेफिनेशन ऑफ चार्ज। ओके, इसके पहले हमने इंट्रोडक्शन देखा चार्ज के बारे में, ठीक है। तो अब हम डेफिनेशन में देखते हैं क्या है। Charge is the fundamental property of any substance due to which electric static force works between two bodies. Charge वो फंडामेंटल प्रॉपर्टी है किसी भी सब्सटेंस की जिनमें दो बॉडीज आप वर्क करने पर जो उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है, ठीक है। तो चार charge is denoted by Q and unit is coulomb, यानी कि हम क्या करते हैं, चार्ज को क्यू से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट क्या होता है, कूलम होता है। अब हम क्या करेंगे, चार्ज के टाइप के बारे में देखेंगे, Types of Charge. ओके, ये टू टाइप्स के होते हैं, एक पॉजिटिव एंड एक निगेटिव चार्ज, ठीक है। तो वो देखते हैं when we rub two bodies with each other, अभी हमने पढ़ा कि क्या उन्होंने क्या किया था, दो बॉडीज़ को रब किया था, ठीक है। उसी तरीके से when we rub two bodies with each other, जब हम कोई दो बॉडीज़ को रब करते हैं, there is a transfer of electrons from one body to another body. तो वहाँ पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफ़र होता है वन बॉडी से अनदर बॉडी में, ठीक है। The body which loses its electron becomes positive, positive charge. जब कोई बॉडी जो अपने इलेक्ट्रॉन को लूज करती है तो उस पर क्या हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। And the body which gains electron from first body becomes negative. और जो बॉडी इलेक्ट्रॉन्स को गेन करती है, यानी कि जो फर्स्ट बॉडी होती है उसे हम क्या कहेंगे, निगेटिव चार्ज आता है उस पर, ठीक है। यानी कि अगर हम सिंपल लैंग्वेज में अगर कहना चाहें तो यहाँ पर कह सकते हैं, कह सकते हैं कि जो लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा वो पॉजिटिव चार्ज करेगा और जो एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वो निगेटिव चार्ज हो जाएगा, ठीक है। तो अब तक हमने क्या पढ़ा चार्ज के बारे में, चार्ज की डेफिनेशन पढ़ी और चार्ज के टाइप्स पढ़े। और अब हम पढ़ेंगे चार्ज की प्रॉपर्टीज़। चार्ज की फर्स्ट प्रॉपर्टी है हमारी additivity of electric charge. It, uh, this means total charge on a body is the algebraic sum of charge at different region, positive or negative charge as a real number according to their sign. ठीक है, सबसे पहले हम समझ जाते हैं, इसे कहते हैं कि यहाँ मान लीजिए ये कोई एरिया है एक, ठीक है, यहाँ पर प्लस में जो है कि चार्ज है, यहाँ पर निगेटिव में चार्ज है, यहाँ पर प्लस में, तो जो डिफरेंट एरियाज में जो, जो चार्ज होते हैं जो, अ, पॉजिटिव में होते हैं और निगेटिव में होते हैं, उन दोनों का जो एल्जेब्रिक सम होता है, यानी कि क्यू इक्वल्स टू जैसे कि Q one, Q two, Q three, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, चार्ज, अ, एक ही के इक्वल, अ, सम हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, एडिटिविटी ऑफ Electric charge. जहाँ पर जो क्यू होता है वो टोटल चार्ज होता है और जो Q one, Q two, Q three होते हैं वो क्या होते हैं, charge at different region of body, ठीक है। अब हम बात करते हैं कंजर्वेशन ऑफ Electric charge के बारे में। तो कंजर्वेशन ऑफ Electric charge के बारे में देखते हैं। Charge can neither be created nor destroyed in isolated system, it can be transfer to another body. जो चार्ज होता है ना ही हम उसे क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं और ना ही डिस्ट्रॉय यानी कि नष्ट कर सकते हैं इन अ आइसोलेटेड सिस्टम में। मतलब कि चार्ज को हम आइसोलेटेड, आइसोलेटेड सिस्टम में ना ही बना सकते हैं और ना ही नष्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसे ओनली क्या कर सकते हैं हम, ट्रांसफ़र कर सकते हैं अनदर बॉडी में। इसका मतलब क्या है, that is the net charge in isolated system remains constant. इसका मतलब जो नेट चार्ज होता है आइसोलेटेड सिस्टम में वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ओके, हम थर्ड प्रॉपर्टीज़ की देखते हैं क्या है, Quantization of Charge है। The total charge of the body is always an integral multiple of basic multiple of quantum of charge. जो टोटल चार्ज होता है किसी भी बॉडी का वो हमेशा क्या होता है, इंटीग्रल मल्टीपल होता है, वो भी बेसिक मल्टीपल के, वो भी क्वांटम ऑफ चार्ज में, ठीक है। तो हम, हमें पता है कि चार्ज को हम क्यू से डिनोट करते हैं और इसका फॉर्मूला ये है, यहाँ पर एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 2 3 4 इनफाइनाइट तक हो जाएगी, ठीक है। और जो ई है वो क्या है, हमारा वेरी स्मॉल यूनिट है चार्ज की, ठीक है। तो हम क्यू को क्या लिख सकते हैं, 0 लिख सकते हैं, प्लस माइनस ई लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एन की वैल्यू 1 हो जाएगी। फिर यहाँ पर डेंसिटी यानी कि कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं क्या है। The charge density is the measure of electric charge per unit area of a surface और per unit volume of a body और अ फील्ड। चार्ज डेंसिटी क्या है कि वो एक मेजरमेंट है Electric charge की, जो कि पर यूनिट एरिया होती है किसी भी सरफेस की और पर यूनिट वॉल्यूम होती है किसी भी बॉडी और फील्ड की। The charge density tells us how much charge is stored in a particular field. Charge density हमें क्या बताती है कि कोई भी चार्ज, कोई भी चार्ज किसी पर्टिकुलर फील्ड में कितना स्टोर्ड है, ठीक है। तो charge density can be determined in terms of volume, area और लेंथ। चार्ज डेंसिटी को हम एरिया, वॉल्यूम और लेंथ के टर्म्स में डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। चार्ज डेंसिटी को हम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट है linear charge density, second is surface charge density and third is volume charge density. तो सबसे हम पहले हम लीनियर चार्ज डेंसिटी के बारे में डिस्कस करेंगे। लीनियर चार्ज डेंसिटी क्या है, the amount of charge on unit length of any body is known as linear charge density. किसी भी चार्ज, किसी भी अमाउंट ऑफ जो चार्ज होता है कि चार्ज की जो अमाउंट होती है वो यूनिट लेंथ होती है अगर किसी भी बॉडी की, तो हम उसे चा-, लीनियर चार्ज डेंसिटी कहते हैं। और इसे लीनियर चार्ज डेंसिटी को हम लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। Lambda equals to Q upon L होता है, जहाँ पर क्यू क्या है वो हमारा चार्ज है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, and L is the length of over which it is distributed, यानी कि जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है लेंथ का वो है यहाँ पर एल, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए ये देख सकते हैं आप, ये एक मान लीजिए वायर है इस तरीके से, और जो यहाँ पर चार्ज है तो ये जो आ, आ, इसकी जो लेंथ होगी वो एल होगी, क्योंकि यहाँ पर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ठीक है। और जो क्यू, क्यू डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है वो आपका चार्ज हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो और जो, जो लीनियर चार्ज डेंसिटी होती है हमारी, उसका एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, कूलम पर मीटर हो जाएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे सरफेस चार्ज डेंसिटी की। तो the amount of charge on unit area of any body is known as surface charge density. किसी भी चा-, चार्ज की अमाउंट जो कि यूनिट एरिया, जो कि, अ, अ, जिसकी यूनिट क्या हो जाएगी, एरिया हो जाएगी एनी किसी भी बॉडी की, तो वो क्या हो जाएगी, सरफेस चार्ज डेंसिटी हो जाएगी। जहाँ पर हम सिग्मा को रिप्रेजेंट करेंगे सरफेस चार्ज डेंसिटी से, और इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, क्यू बाई ए हो जाएगा, क्योंकि ए यहाँ पर क्या है, हमारा एरिया है, ठीक है। तो where Q is the charge and A is the area over which is distribution, यानी कि जो एरिया डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है वो ए हो जाएगा हमारा, ठीक है। और जो एसआई यूनिट होती है सरफेस चार्ज डेंसिटी की, वो कहते हैं कूलम पर मीटर स्क्वायर हो जाती है। देखिए इस तरीके से मान लीजिए ये कोई भी सरफेस है और हमें ओनली इस एरिए का सरफेस चार्ज डेंसिटी फाइंड करना है, तो यहाँ पर ये हमारा क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा सरफेस चार्ज डेंसिटी। अब हम बात करते हैं अपनी थर्ड की, जो कि क्या है, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। तो उसकी देख लेते हैं। The amount of charge on unit volume of any body is known as volume charge density. किसी भी चार्ज का अमाउंट जो कि यूनिट वॉल्यूम है किसी भी बॉडी का, तो उसे क्या कहते हैं, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी कहते हैं। और वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी को हम रो से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका फॉर्मूला होता है क्यू बाई वी, जहाँ पर वी हमारे क्या है, वॉल्यूम है, ठीक है। जहाँ पर मैंने बताया था आपको where Q is the charge and V is the volume over which it, it is distributed, यानी कि जो वॉल्यूम है वो डिस्ट्रीब्यूशन वाली वॉल्यूम है, ठीक है। और जो एसआई यूनिट होती है चार्ज डेंसिटी की, वो क्या होती है, कूलम पर मीटर की क्यूब होती है। इस तरीके से देख लीजिए, ये कोई आपको क्या है, वॉल्यूम है, ठीक है। और हमें वॉल्यूम किसका फाइंड करना है, इस क्यूब का फाइंड करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी फाइंड हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर इसकी पहले की वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। Thank you friends for watching this video.